की रैली रद्द हो रही, ये जिसका मनोवैज्ञानिक असर क्या दिख रहा है?
देखिए, मैं स्पेसिफिक सीट्स के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। इटावा, मैनपुरी, इटावा की 3 सीटें या मैनपुरी की 4 सीटें, ये कास्ट कॉम्बिनेशन पे मैं नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि कास्ट कॉम्बिनेशन तो दूसरे चरण में भी रहा है और तीसरे चरण में भी रहा होगा पिछले चुनाव में, जब जहां यादव बहुल सीटें रही होंगी, तो क्यों फिर समाजवादी पार्टी को जीत नहीं मिली। मैं इसको पूरे जो चल रहा है अभी 2 चरणों का जो चुनाव हुआ उसके आधार पर और जो दूसरे राज्यों में जो चल रहा है वो देख रहा हूँ कि एक लहर है देशव्यापी जो वो सरकार के खिलाफ चल रही है और वो उत्तर प्रदेश में भी चल रही है। मैं उसको पूरे मामले को उस परिप्रेक्ष्य में देख रहा हूँ और ये प्रकट हो रहा है खाली कुर्सियों में, रैलियों के कैंसिल होने में और भीड़ में जो अखिलेश की सभाओं में उमड़ रही है, उसमें मैं देख रहा हूँ कि भाई जैसे सहारनपुर की रैली में पीएम की मीटिंग रैली में हरियाणा से लोगों को लाया जाता है कुर्सियों पर बैठाने के लिए। ये मैं इसको एक जिसको कहते हैं कि अपोजिशन के लिए एक बड़ी चुनौती और आखिरी मौका, बहुत बड़ा मौका मान रहा हूँ इस गवर्नमेंट को न सिर्फ लखनऊ से पर दिल्ली से डिसलॉज करने का। तो मैं इसको टुकड़ों टुकड़ों में, सीटों में और जिलों में नहीं देख रहा हूँ और चरणों में भी नहीं देख रहा हूँ। मैं इसको उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में जो रिपोर्ट आ रही है या पंजाब से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं और जो जिस तरह की टफ फाइट bjp को सब जगह देखना पड़ रही है, मणिपुर में भी या गोवा में भी, उसके परिप्रेक्ष्य में देख रहा हूँ। अब देखिए, मैं जो स्पेसिफिक चीज पर आऊं तो मान लीजिए कि करहल में amit shah ने कल एक मीटिंग एड्रेस की और उन्होंने दो चीजें कही कि करहल से अगर अखिलेश को हरा दिया जाता है तो वो 300 सीटों पर जीतने के बराबर होगा bjp के या अपोजिशन के।
मैं इसको एक जो निराशा की पराकाष्ठा मानता हूं amit shah के बयान में कि आप अखिलेश को हरा के सिद्ध करना चाहते हैं। नंदीग्राम में आपने ममता बनर्जी को हरा दिया, शुभेंदु अधिकारी को अपनी तरफ लाके, और भारतीय जनता पार्टी का बंगाल में सफाया हो गया। अभी जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस के इलेक्शंस हुए वहां बंगाल में, उसमें जो एक कारपोरेशन था bjp के पास सिलीगुड़ी का, वो भी चला गया। और अब म्युनिसिपैलिटीज के जो हो रहे हैं उसमें bjp पूरी तरह समाप्त हो जाएगी बंगाल। आपने नंदीग्राम में हरा दिया ममता को, तो परिणाम क्या हुआ? आप बंगाल से सफाया हो गया आपका। तो आपको क्या आप ये मानने को तैयार हैं कि उत्तर प्रदेश में अगर भारतीय जनता पार्टी हार जाती है तो आप क्या amit shah ये मानने को तैयार हैं कि ये नरेंद्र मोदी की सबसे बड़ी हार हो जाएगी या लोकसभा के लिए देश की सबसे बड़ी हार हो जाएगी? मैं इसको बहुत एक जो कहते हैं कि अब इनकी जो नर्व्स पर प्रहार हो रहा है, जो भारतीय जनता पार्टी की जो निराशा है वो प्रकट हो रही है, मैनिफेस्ट हो रही है अलग अलग तरह से। जो आपने कहा मैं उससे लगभग सहमत हूं। जो आपने अभी एक पिछली डिबेट को मैं सुन रहा था आपकी, जिसमें ये कहा आपने, और मैं शुरू से उस चीज को कह रहा हूं कि या तो बड़ा स्वीपिंग होगा
जी।
अखिलेश के लिए, समाजवादी पार्टी के लिए, आरएलडी के लिए, गठबंधन के लिए, और या फिर bjp आ जाएगी सत्ता में। मेरा ऐसा मानना है कि bjp के सत्ता में आने की कोई उम्मीद नहीं है।